Hello friends, welcome to my YouTube channel Arogyavardhini. Friends, delivery के बाद हर महिला का शरीर बहुत कमज़ोर हो जाता है, क्योंकि एक नन्ही सी जान का जन्म देना कोई आसान काम तो नहीं है। प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं को अपना खूब ध्यान रखना होता है, लेकिन डिलीवरी के बाद भी महिलाओं को अपना खास ख्याल रखना और भी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। हालांकि डिलीवरी के बाद सारा ध्यान न्यू बॉर्न बेबी की तरफ चला जाता है, लेकिन शिशु के साथ डिलीवरी के बाद महिला का ध्यान रखना भी ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि डिलीवरी के बाद महिला के शरीर में काफ़ी कमज़ोरी आ जाती है। इस कमज़ोरी से बाहर आने में काफ़ी समय लग जाता है, इसलिए डिलीवरी के बाद महिला को अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देते हुए खास किस्म का भी डाइट लेना चाहिए। दोस्तों, आज मैं आपको कुछ ऐसे हेल्दी फूड्स के बारे में जानकारी दूंगी जिसे प्रसव के बाद खाने से शरीर बिल्कुल फिट रहने में मदद मिलती है। माना जाता है कि अजवाइन न सिर्फ पेट दर्द और गैस से निजात दिलाता है, इससे ब्रेस्ट मिल्क का दूध भी बना रहता है। आयुर्वेद में अजवाइन को एक औषध के तौर पर बताया गया है। अजवाइन में एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण होते हैं। महिलाएं डिलीवरी के बाद अजवाइन का पानी, साथ ही अजवाइन का हलवा और अजवाइन के पराठे ले सकती है। इससे उनका एनर्जी लेवल काफ़ी हद तक बढ़ जाता है। प्रेगनेंसी के बाद गोंद के लड्डू जोड़ों को लुब्रिकेंट करने में मदद करते हैं और कमर दर्द के साथ जोड़ों के अन्य दर्द को कम करते हैं। यह स्तनपान कराने वाली मां के शरीर के पोषण के लिए उन्हें दिया जा सकता है। यह वसा और रेशे से भरपूर होता है और स्तनपान कराने वाली मां को प्रतिरक्षा के लिए दिया जा सकता है, क्योंकि यह प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत बनाने में मदद करता है। डिलीवरी के बाद महिला को सौंठ का सेवन जरूर करना चाहिए। आप चाहे तो इसके लड्डू बनाकर खा सकती है। इसमें खूब सारी देसी घी और ड्राई फ्रूट्स डालें, जो डिलीवरी के बाद महिला में होने वाली कमजोरियों को पूरा करने में मदद करेगी। डिलीवरी के बाद नाश्ते में साबुत अनाज का सेवन कराना चाहिए, क्योंकि इससे पूरे दिन शरीर में एनर्जी बनी रहती है। नाश्ते में ओट्स, दलिया आदि भी आप दे सकते हैं। इसमें भी महिला को पोषण तत्व मिलते हैं। दोस्तों, दालों में प्रोटीन के अलावा अन्य पोषक तत्व भी मौजूद होते हैं। डिलीवरी के बाद दालों को उबालकर उसका सूप बनाकर पीने से काफ़ी फायदा मिलता है। इसके अलावा मूंग दाल का हलवा भी बनाकर खिलाना चाहिए। इससे ब्रेस्ट मिल्क बढ़ता है और कमजोरी दूर हो जाती है। दक्षिण भारत का रागी और उत्तर भारत में मडुआ के नाम से जाने वाला अनाज डिलीवरी के बाद खाने वाले पौष्टिक आहार में से एक है। ये शरीर में स्टेमिना बढ़ाता है और जो माएँ डेयरी प्रोडक्ट से एलर्जिक है वे इसे डोसा, इडली और हलवा के साथ मिलाकर खा सकती हैं। हरी सब्जियों में आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो महिला के शरीर में ब्लड की मात्रा को बढ़ाने के साथ साथ शिशु को भी फायदा देती है। खासकर पालक का सूप या सब्जी बनाकर खानी चाहिए।
तिल के लड्डुओं में कैल्शियम, आयरन, कॉपर, मैग्नीशियम और फास्फोरस बेहद ही ज़्यादा होता है। यह शरीर में आवश्यक तत्वों को की पूर्ति करते हैं। इसके अलावा यह आंतों की क्रिया को नियंत्रित रखते हैं। तिल के लड्डू वैसे भी अपने टेस्ट की वजह से काफ़ी मशहूर होते हैं। दूध से बनी चीज़ों का सेवन भी महिला के लिए बेहद ज़रूरी हो जाता है। इससे शरीर को कैल्शियम की पर्याप्त मात्रा मिलती है, जिससे शिशु की हड्डियों का विकास और महिला के शरीर में डिलीवरी के दौरान आई कमजोरी भी दूर हो जाती है। ये तो हम सभी जानते हैं कि बादाम एक पौष्टिक ड्राई फ्रूट्स है। बादाम में carbohydrates, fibre, vitamin B twelve और ई के अलावा अन्य कई मिनरल्स होते हैं। प्रसव के बाद महिला यदि बादाम को अपनी डाइट में शामिल करे तो यह माँ और बच्चे दोनों के लिए फ़ायदेमंद होती है। अगर से आप चाहे तो बादाम का हलवा बनाकर भी महिला ये खा सकती है। अगर से आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही मेरा वीडियो आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव में ज़रूर शेयर करें। तो friend take care, stay healthy, thank you for watching my video.